हलके पतले चढ रहे बालों में 20 दिने से लगाया बाल ऐसे काले लंबे खने हुए की नमश्कार दोस्तो आज हम आपके लिए बहुत इक खास उपाई लेकर रहे हैं क्योंकि ये जो तेल आप देख रहे हैं ये तेल नाकिवल आपके बालों का चढ़ना रोकेगा साथी साथ आपके बालों की लंबा इतनी तेली से बढ़ाएगा कि आप भी खुशी से छूम उठेंगे दोस्तो वैसे तो बालों के जढ़ने तूटने उनके रोखे होने के कई तरह की कारण होते हैं हम कई बार बाहर से ऐसे कोस्मेटिक प्रोड़क्ट बालों में लगाते हैं जिनके नतीजे शुरू में तो बहुत अच्छे लगते हैं लेकिन कुछ समय बाद ये बालों पर उल्टा असर दिखाते हैं बाल चढ़ने लगते हैं पतले होकर बिल्कुल बेजान हो जाते हैं और बालों में ऐसा रुखा बनाता है कि बाल दिखने भी अच्छे नहीं लगते लेकिन आज दोस्तों हम आपके लिए कैसा तेल बनाना सिखाएंगे जिसके बाल आपको बालों में कुछ भी लगाने की जोद नहीं पड़ेगी ये तेल आपके बालों की पूरी क्यार करेगा और चढ़ना तूटना रोक कर बालों की लंबाई को तोगनी तेल से बढ़ाएगा तो चलिया ये देखते हैं इस तेल को आपको कैसे बनाना है इस तेल को बनाने के लिए दोस्तों पहली चीज आपको यहाँ पर लेनी है वो है ये प्यास अगर आप पतले बालों से परिशान है क्या आपके बालों का रंग उड़ता जा रहा है बाल बिल्कुल फिके से हो गए है तोने काला बनाने के लिए और पतले बालों को फिर से मोटा करने के लिए दोस्तों ये लाल प्याज बहुत फाइदमल है आपको यहाँ पर क्या करना है पहले इस तरह से एक खाली कांच की बोटल लेनी है हम दोस्तों यहाँ पर एक खाली कांच की भूटल लेंगे और उसमें हम इस प्यास को डालेंगे आप इस तरह से चक्को लीजे और चक्को से पहले से छेल लीजे मार्किट में दूसरो वैसे तो 3 तरह के पयाज आती हैं लेकिन आपको लाल पयाज का इस्तिमाल करना है क्योंकि लाल पयाज में सलफ़ा अरनिक मातर में होता है जो बालों के जहड़ना रोकने के लिए और गंजे पन से बचाने के लिए बहुत फायद मत है इसी के साथ साथ प्याज हमारी स्काल्प से infection को ठीक करते हैं जैसे बालों के पतले होनी की समस्या और premature यानि की grey hair की समस्या ठीक होती है आप दोस्तों इस तरह से प्याज को छोटे छोटे pieces में काटिये और हम यहाँ पर इसे एक खाली कांच की बोटर में डालेंगे और फिर इसके साथ साथ आपको दोस्तों यहाँ पर लेना है clothes जिसे हिंदी में हम long कहते हैं साधारन भाशे में दोस्तों बात करें तो long हमारे बालों को strength बढ़ाने के लिए और hair got में मदद करते हैं इसी के साथ साथ इसमें पाई जाने वाले anti-inflammatory gun हमारी hair thickness को बढ़ाते हैं जिससे पतलेवाल मोटे होने लगते हैं और वो दिखने में घाने लगते हैं आपको दोस्ती यहाँ पर क्या करना है कि ताजे clothes लेने हैं आप packet वाले या खोले हुए कैसे भी ले सकते हैं लेकिन वो बिल्कुल ताजे होने चाहिए और हम यहाँ पर इस तरह से चमच में 10 साबुत लोंग लेंगे और तीसरी चीज़ आपको यहाँ पर इस्तेमाल में लेनी है वो है coconut oil यानि की नारियल का तेल यहाँ पर दोस्तों आप दो तरह की तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपके घर में सरसों का तेल है तो आप वो डाल सकते हैं नई तो इस तरह से यह मेंने नारियल तेल लिया है और इस तेल के 20 चमच आप इस तरह से यह कांच की बोटर में डालें आप दुस्तों चाहे तो छोटी नारियल की टेल की बोटल ले सकते हैं इस तरह की आप इसे पूरा डाल सकते हैं या फिर 20 चमबच के बराबर इस नारियल टेल को इसमें डालिए और फिर रात भर के लिए से ऐसे ही छोड़ दीजी इस तेल को दोस्तो जितना बनाना असान है उतना ही ज़रूरी ये जानना है किसे लगाना कैसे है क्योंकि किसी भी तेल का बालो पर सही असर तब दिखता है जब हम उसे सही से बालो पर लगाते है तो चलिए ये जानते है इसके बारे में इस तेल को बालों में लगाने के लिए आपको दोस्तों सबसे पहले अपने बालों के लिए एक घंटा निकालना होगा क्योंकि आपको क्या करना है कि पहले यहाँ पर हम इस तेल को लेंगे इसे पहले अच्छे से हिला लेंगे उसके बाद दोस्तों आपकी बालों की जितनी भी लंबाई है हम लड़का हो ये लड़की बालों की लेंट के हिसाब से इस तेल को एक बाउल में निकाल लेंगे जिससे हम आसानी से इसे बालों भी लगा सके हम यहाँ पर तीन से चार चम्मच के वराबर ये तेल निकालेंगे और हलके हाथों से धीरे धीरे अपने बालों पर इसकी मसाज करेंगे आपको दुस्ते इसकी मसाज तेजी से नहीं करने आप हलके हाथों से बालों की जड़ों में मसाज करें और जितना जो तेल आपका बच जाएगा उस तेल को अपने बालों के उपर लगा ले और इस तेल को कम से कम एक घंटे तक अपने बालों पर लगा के रखना है उसके बाद आप नहा लीजे और फिर शैंपू करके से अपने बालों से उतार लीजे इस तेल का इस्तिमाल दोस्तों आपको इसी तरह से करना है हफ्ते में आपको ये तेल बालों में तीन बार लगाना है और बीस दिन में ही आप दोस्तों दिखेंगे ये तेल आपको अपने बालों पर रिजर्ट दिखाने लगेगा आपके बालों की लंबाई बढ़ेगी साथी साथी आपके बालों की पूरी क्यार करेगा जिससे आपके बालों का छड़ना और टूटना बंध होगा और बालों में शाइन आएगी आज की जानकारी बस यहीं तक थी पसंद आयतों से लाइक और दोस्तों में भी शेयर करें साथी साथ चैनल को सबस्क्राइब पिर लें ताकि इस तरह के वीडियोज आपको मिलती रहें वीडियो को देहने के लिए धन्यवाद